हेलो फ्यूचर डॉक्टर्स तो एक्जाम में नी 2021 के लिए अब जाड़ा टाइम नहीं बचाया है देन अब कैसे त्यारी करें लास्ट टाइम का टाइम है एट मन्स बचे में हैं क्या स्लेबस है क्या नहीं है तो उस टाइप के कोसंस को आगे हम लोग यहां पर डिसकास करेंगे तो पहला पॉइंट एक चीज़ यहां पर बहुत सारे स्टुडेंस मुझे कहते हैं कि सर मैं बहुत देर तर तक मैंने पढ़ा लेकिन नी 2020 क्रैक नहीं कर पाया तो सबसे इंपॉर्टेंट बाट यहां पर एक चीज़ आप समझ लीजिए कि एक महनट एक लेवर भी करता है और एक महनट एक एंटरप्रेणियोर भी करता है लेकिन एंटरप्रेणियोर की सक्सेस ग्रोट हाई रहती और लेवर की सक्सेस ग्रोट कम रहती है तो इसका सीधा सीधी मतलब यहां से कि आपका महनट किस तरफ जाड़ा अब बाईचांस आप वो चैप्टर पर रहे हो जो नीट में इन्पोर्टेंट्स ही नहीं रख रहा है अब बाईचांस आपने मेकेनिक्स में 6 मंट्स लगा दिया और मेकेनिक्स से कोसन कितना पुष्टा है 1 और 2 तो अब आपको यह देखना है कि आपको किस टाइप से त्यारी करना कौन चैप्टर को ज़्यादा फोकस करके त्यारी करना और किस चैप्टर जो आपको हाट लग रहा उसको आप इसकीप कर सकते हो अगर टाइम लास्ट में बचे तो तब देखना उस चैप्टर को अब बात यहाँ पर एक चीज़ आप समझ लो कि हर स्टूडेंट का माइंड सेट अलग होता है तो यह जो अभी वीडियो चलने वाला है तो यह सिफ और सिफ एक कॉमन पेज जो आप 500 प्लस स्कोर कर सकते हो उसके लिए है तो फर्स्ट अफ ओल सब स्टूडेंट को यह लगता है कि नीट की फिजिक्स बहुत टाफ है तो ऐसा कुछ नहीं है नीट की फिजिक्स बहुत इची है बस आप यह समझ लो कि आप गलत नोट्स पर रहे हो या कुछ भी गलत पर रहे हो in the sense करने का मतलब है कि आप जो नोट्स पर रहे हो और जो फось मुला पर रहे हो उसके वह कोशन में एपलाई हो रहा है तो एक चीजिश दिमाग में बैठालो कि जो कॉसन हमने फॉर्मुला एफिलाई हो रहा है सबसे पहले हैं इंपॉर्टेंट बात खेंधि कि उस फॉर्म topic, line वो previous year से ही पुछता तो पहला point अगर हम बात करते हैं कि bio में तो biology में 12 part maximum रहेगा यानि 60% 12 part रहेगा और biology की अगर हम बात करते तो सबसे पहला chapter आपको जो complete करना है वो है ecology, ecology topic में 4 chapter included है और 4 chapter मिला के 10 question पूछाया जाएगा लेकिन यहाँ पे अब market में क्या गलती होता है कि ecology है last unit और ecology की last unit होने के कारण last में teachers उसके notes दे देते हैं और कहते हैं कि यह notes को पढ़लो और हो जाएगा लेकिन ऐसा नहीं होड़ा है तो ecology में भी अगर आप बात करो तो ecosystem में ज़्यादा time नहीं देना है क्योंकि ecosystem से एक question से पूछेगा सबसे ज़्यादा question अगर हम बात करें तो organism and population से पूछा जाएगा and environmental issues से पूछा जाएगा अगर फिर इसके बात second में आए तो biotechnology आएगा तो biotechnology part आपका seven question कवर करेगा ठीक है then बात करें तो human reproduction आपका two question कवर करेगा and plant reproduction आपका two to three question कवर करेगा reproductive health से one और two question पूछा जाता है यानि अगर reproduction chapter के भी बात करें तो fourth chapter मिला के आपका total to total approach question पूछेगा eight to nine question then आपका आता genetics and evolution में genetics and evolution बहुत important topic है यह आपका करीब to करीब 12 question कवर करेगा लेकिन यहाँ पे एक चीश दिमाग में बैठाल लिजिएगा chapter numbers is molecular basis of inheritance और ecology के scientist आपके hand tips में यार होने चाहिए क्योंकि अगर scientist पूछता है तो mainly genetics और ecology के ही scientist का नाम पूछा जाता है then अगर हम बात करें strategy for enhancement in food production की तो यह important chapter नहीं है इससे में भी कभी कभी एक question पूछ देता है microbes in human welfare important topic and human 10 disease से आपको 3 question पूछे जाएगा और इसमें एक question जरूर पूछा जाएगा active and passive immunity से तो active and passive immunity आपका सबसे important topic में आएगा then अगर हम लोग 11 की part की बात करें तो 11 के part में आपका सबसे important चीज जाएगा human physiology वो common sense की बात है कि अगर हम mbbs करने वाले हैं आगे तो human physiology सबसे important topic में जाएगा इसका करीब तो करीब आपको question पूछा जाएगा 15 ठीक है और इसमें आपका सबसे खड़ाब topic अगर हम बात करें या need के लिए कम importance वाला topic बात करें तो वो है locomotion and movement then उसके बाद सबसे important chapter आता है cell, cell का unit आपको total to total 10 question cover करता है cell और cell cycle और biomolecule अब यहाँ पे यह 10 question इसलिए cover कर रहा है 3 chapters मिलाके क्योंकि यह botany का भी part और geologic का भी part अब आता है अगर हम लोग diversity का बात करते हैं तो biological classification सबसे important chapter होगा क्योंकि इससे question पूछे जाएंगे 4 to 5 plant kingdom से 2 to 3, animal kingdom से question रहेगा आपको 2 अगर हम structural की बात करें, unit 2 की बात करें तो इसको आप एक बार skip भी कर सकते हैं क्योंकि यह last time है अगर bio का 11 and 12 पूरा complete हो जाता है तब unit 2 को आपको touch करना क्योंकि unit 2 मिला के आपसे only 3 question पूछे जाएंगे और यह लंबा chapter है plant physiology एकदम last में आपको पढ़ना है क्योंकि सबसे boring topic है पहनपूरे 11 and 12 का सबसे lengthy topic है और इसकी बात करें तो अगर आपको 5 chapter मिला के 5 question पूछ रहा है और यह आपका two months ले रहा है तो इस topic को एकदम last में देखना है कि अगर by chance मेरे पास time बचता है तो हम plant video पे cover करेंगे एक चीद दिमाग में रख लीजेगा 90 question में से 85 question NCRT से line to line पूछा जाएगा तो biology के लिए आपको NCRT ही prefer करना है books की अगर हम बात करते है then NCRT से आप ठ्योड़ी पर के सबसे पहला काम आप करेगा previous year question NEET और AI PMT के आपको लगा लेने हैं और यह चेद दिमाग में रखना है कि अगर हम 5 question जो extra पूछे जा रहे हैं extra topic से पूछे जा रहे हैं उस पे focus करना है यह सिप और सिप 85% जो NCRT के line से पूछे जा रहे हैं उस पे focus करना है ठीक है तो अगर आप diversity पर रहे हैं तो market में सब teachers I know that बड़े बड़े institute से लेके हर जगत में आपको NCRT के बाहर बहुत सारे चीज points पढ़ाए जाएंगे लेकिन उन points को आप रख्टा मारते रह जाओगे लेकिन NEET में उससे question नहीं पूछा जाएगा अब आपको यह tag करना है कि आपको अपना knowledge बढ़ाना है अभी 6 मेना में या आपको NEET crack करना है NEET crack करने के बाद आप चितना चाहो knowledge gain कर सकते हो अभी NEET crack करने पे focus करना है जिस दिन NEET नहीं crack होगा किसी नहीं यह नहीं पूछना है कि हाँ मैंने extra पढ़ाया था और इसे question नहीं पूछा है तो इसे लिए focus only on only NCRT अगर हम chemistry की बात करते हैं तो chemistry का साड़ा chapter important है मतलब की हर chapter से एक question पूछना ही है इसको अब question रहता है chemistry से 45 तो आपको एक ची दिमाग में यह बैठा लेना है कि जो बचे physics से डरते हैं कि हाँ physics ने physics और दीनवर physics पढ़ते हैं तो यह क्यों कर रहे हो भाई मतलब की अगर biology और chemistry को इतना पका कर लो तो आपका approach to approach 450 प्लस score तो आपको सिप बाई और chemistry देगा तो 450 को पहले अच्छा से करो ना उसके बाद physics पर focus करो अगर chemistry में बात करें तो 3 chapter जो market में skip कर दिया जाता 3 to 4 chapter जो सिप notes देके हटा दिया जाता उस 4 chapter आपका scoring chapter है जो theoretical base है जिससे सिप और सिप आपको समझना है और question लगा क्याना कुछ रटने वाला part से examples है तो वो 4 chapter है आपको environmental chemistry, chemistry in everyday life, biomolecules and polymer यह 4 chapter मिला कि आपको question पूछे जाएंगे 5 तो 45 question में से 5 question scoring chapter से पूछे जाएंगे सबसे important अगर हम बात करें तो P block element है तो P block element वो भी class dual का part है जिससे 5 to 6 question पूछे जाएंगे अगर अब बच्चे को डर लगता है organic chemistry से अब market की स्थिती समझो क्यों organic chemistry से डर लग रहा market में teachers क्या करते हैं कि class 11 में organic जो basic organic chemistry जिसका chapter है वो उसको 2 to 3 months लगा देते हैं अब 2 to 3 months लगाने के बाद question उस chapter से पुछता है एक और बच्चे को हो जाता है डर की हाँ इतना सब चीस पढ़ने के बाद question लगता ले अब जब बारी आता है alcohol, phenol, ether, carboxylic acid, amines यह सब की बारी आती है तो फिर teacher बोते हैं कि हमने basic of organic chemistry में यह यह point किलियर कर लिया जिस कारण से वो skip हो जाता है और यहाँ पे question नहीं लगता है और फिर बाद में आप amines chapter के notes पर के अगर question solve करने जाते हो तो आपसे एक भी question नहीं लगता है तो यहाँ पे आपको यह देखना है कि organic chemistry में आपको first of और amines, carboxylic acid यह सब alcohol, phenol, ether इसा पर focus करना है class 11 का some basic principle of organic chemistry से नहीं करना है second चीज आता है कि बच्चे दिन रात एकदम mechanism पढ़ने में लग जाता है भाईया आपको graduation नहीं complete करना आपको J.E.M.S. और J.E.A.डवांस नहीं crack करना है आपको crack करना है नीट नीट में mechanism से question नहीं उससे सिफ पूछेगा कि reactant क्या था, product क्या था, अगर इस डो compound में से compound A है तो compound C का नाम दे देगा तो compound B क्या था बस इतना ही पूछने वाला सिफ reaction पूछने वाला mechanism नहीं पूछने वाला physical chemistry के अगर हम बात करते हैं तो physical chemistry में हर एक chapter important है और chemical kinetics से एक चीज़ अमेशा याद रगना first order reaction का जो formula है कि का उससे हर साल एक कोशन पूछता है तो सिधा सिधी वो formula apply करो और question solve करो ठीक है then आता है mole concept की अगर हम बात करते हैं तो mole concept में ज़्यादा दिमाग मत खपाओ mole concept के आना दो महिन आपका ले लेगा और एक कोशन ही पूछेगा वो भी कभी कभी पूछ देता है अगर उसका मन करता है तो अगर हम बात करते हैं अब physics के तो physics में unfortunately मुझे ये कहना पड़ेगा कि आपने अपना six month mechanics को दे के बढ़वात किया है mechanics बहुत tough chapter लगता है 11 का सबको और कोशन इसे पुछते हैं बहुत कम तो इस करण से आपने mechanics में इतना समय बरवात करने के बाद electrostate में three months बरवात किया होगा और electrostate से भी कोशन पुछते हैं एक या दो और यह सब चैप्टर लेंदी है और प्लस यह सब chapters में बहुत बच्चे का यह रहता है कि कितना भी हम notes पर ले कुछ भी कर ले कोशन पे वह formula एपलाई या वह concept एपलाई नहीं होता है हर कोशन में एक नया formula डेवलोप हो जाता है तो भाईया आप लोग उस पे जाज़ा focus ना करें और लास्ट टाइम पे जो market में चल रहा है क modern physics और optics को last में उड़ा दिया जाता है एक दो month में और सबसे important अगर physics की बात करें तो आपको optics and modern physics है जिसको मिला के total question पूछेंगे 12 to 13 अब 12 to 13 question को market में हवा में उड़ा दिया जाता है और एक दो question के लिए आपको 6 month से पढ़ाया जा रहा है तो यह आप लोग को भी अपना रखना है कि first of all आपको अभी optics के लिए complete करना है then modern physics complete करना है उसके बाद 11 का अगर बात करें तो collision से एक question पूछेंगा यह पूछेंगा collision का formula पे question बेश रहता है फिर thermodynamics and gravitation easy chapter है 11 का वो उससे question आपको total 5 to 6 पूछेगा electro state magnetic and mechanics यह तीन chapter को आपको last में पढ़ना है जब तक आपका modern physics, optics, work power energy, gravitation and thermodynamics यह 5 chapter अच्छे से complete नहीं हो जाते तप तक आपको mechanics, electrostate and magnetic नहीं छुना है अब हम लोग बात करते हैं कि कौन सी book पढ़नी है तो सबसे पहली बात कि आपको NCRT एक न एक बार physics और chemistry का reading डालना है यह chemistry का तो आप बार बार डालो फिजिक्स का at least one time आपको reading डालना है अब आप कहोगे कि भाईया numerical mcq ncrt तो देता नहीं है तो यह आपकी गलर्ट पहमी ncrt ने numerical and mcq का book निकाला है जिसका नाम है ncrt exemplar जिससे हर साल 20% question ncrt exemplar से पूछे जाते हैं जो कि कोई बच्चा मतलब mostly अगर need experiment की बात करें तो 10 से 20% student उस book को solve करते हैं तो आपको सबसे पहला क्या करना है ncrt then previous year question bank then ncrt exemplar ये तीन जब तक book सारे chapter के अगर आप question solve नहीं कर लेते हो तब तक दूसरे question को touch नहीं करना secondly ncrt के बाहर का कोई भी topic touch नहीं करना है आपको अगर आप touch कर रहे हो तो भाईया आप करनी 2021 खतरे में है तो doctor बनने के बाद आपको जितना है knowledge लेना है आप ले सकते हो अब chapter को correlate करके हम लोग कैसे पढ़े वो समझों क्योंकि without correlation आप कोई भी chapter को revise नहीं कर सकते हो biomolecule जब आप class 11 का पढ़ रहे होते हो तो आपको biomolecule class 12 का भी साथ में complete कर देना है जो की chemistry का पार्ट है तो biology और chemistry आपका clear हो जाएगा second चीज है कि अगर आप environmental chemistry पढ़ रहे हो तो biology का class 12 का environmental issue भी साथ में लेके पढ़ होगे तो वहाँ पे clear हो जाएगा chapter number two structure of atom और physics का last chapter atom and nuclei को दोनों को साथ में लेके पढ़ होगे तो दोनों अच्छा से clear होगा ठीक है क्योंकि आधा concept atom and nuclei में है और आधा concept structure of atoms में ठीक है अब बात हम करते हैं कि bio physics chemistry तीनों को कैसे relate करना by chance अगर हम बात करते हैं कि अगर seminal plasma में fructose calcium पाया जाता है तो fructose का उसी time पे अगर हम structures human reproduction में note कर लेते और fructose के बारे में points note कर लेते तो आपका पिछला chapter भी revise होते चला जाएगा देया chapter के साथ तो यह चीज आपको डखना है अगर हम proto joints के बारे में बात करें तो ant amoeba histolace या जो class 12 का human and health and disease का पार्ट है तो उसको एक दूसरे से correlate कर सकते हैं तो यह सब चीज आपको देखना है कि किस chapter को किस chapter से correlate हैं और मेरा next video जो भी आ रहा है आपको lectures का तो उसमें हर chapter को मैं बताते जा रहा हूं कि कैसे कैसे correlate करना है और कुछ दिनों में NCRT based question भी upload होना start हो जाएगा अगर आपको study chart बनवाना है कि किस तिन कैसे कौन से chapter को पढ़े और आपका खुद का carrier का sling या मतलब in the sense आपका study planning क्योंकि हर student का अलग mindset होता है कुछ student को लिख के याद करने की यादते कुछ student को रठने की यादते कुछ student को समझने की यादते को यह सब सब चीज को कैसे solve होता है वो चीज हम लोग को अगर आपको देखना है तो नीचे comment box में आपको लिख सकते हो उसके बाद हम लोग एक दूसरे से talk करेंगे कि हाँ कि आपको कैसे कैसे पढ़ाई करना है क्योंकि आपका syllabus अलग complete होगा दूसरे student का अलग complete होगा तो आपके syllabus के अनुसार अब कैसे त्यारी करना है नीच 2021 की तो इस पे हम लोग planning कर सकते हैं कि हाँ और एक चीज दिमाग मे बहुत सारे student को रहता है कि हाँ आज हम पढ़े फिर 3-4 दिन के बाद वो हम भूल जाते है या फिर बहुत बड़ा ऐसा हो था कि exam के time में हम लोग पढ़ाई कर exam में कोर्सन सॉल्व कर रहे लेकिन हमको ये मालूम है कि इस page का इस para का ये line का ये word है लेकिन वो word उसी time पे mind से skip हो जाता है confused हो जाते हैं हम लोग तो ये सब सब चीज क्यों होता है कैसे होता है ये सब हम लोग प्रसनल काउंसलिंग में बात कर रहेंगे अगर वीडियो पसंद आया हो तो नीचे लाइक का बटन है लाइक पर क्लिक सब्सक्राइब डीच चैनल और उस गड़िए